लुटो को देखने से पहले लाइक करें सब्सक्राइब करें एंड बैल आइकन पर क्लिक करें है गुट मार्निंग एवरीबड़ी वेलकम तो दो स्रीकलासीज आयम बरत प्रजापत तुड़े आम प्रेजेंटिंग अडवांस वर्जन ओफ हम कुछ एडवांस चीज़ें यहां पर सिखेंगे और कुछ यूज भी है उनका अपनी डेली लाइफ में भी और हम कई ऑफिस में भी वर्क कर रहे हैं तो वहां पर इसका यूज होगा और साथ इसाथ एक्जाम के यूज से भी बहुत इंपर्टेंट है ठीक है लाट वी जंटल्स लाइन है यानि कहूँगा मैं और कहलें वह आपके लिए रो और यू व्लिकल लाइन है ठीक है ना वह आपके लिए कॉलन कहलाएगी राइट तो जिसमें अगर अबन टेबल पे अल्डरमम्स वर्ड के अंदर आप इंसर्ट में जाके टेबल के क्लिक करेंगे तो को select करना उसमें row column add करना किसी row column को delete करना table को delete करना यह delete वाले option में जाएगा और auto fit में आपके उनकी जो width है वो auto fit हो जाएगी clear है next one is convert convert means आपका जो data है उसको table में कैसे convert करो और कोई table है तो उसमें data को कैसे convert करना sorting हो सकती है कोई भी data दे रहे हैं उसको alphabetically sort करना या फिर according to math जो है कल्कुलेटिव परपस के साब साब उसको कैसे sort करना यह चीज़ clear होगे now formula formula भी use कर सकते हैं केवल excel में ही नहीं आप word ms word में भी formula is use कर सकते हैं और grid lines grid lines so भी हो सकती grid format में यानि graphical format में यह चीज़ आपको देखने को मिल जाएगी clear हो गया अब हम एक बात क्योंगा यहाँ पर यहाँ पर जैसे ही मैं इस पर उपर horse ले जाऊंगा तो उसके according यहाँ पर row insert हो जाएगी clear हो गया यह बहुत ही simple है और इसके बाद मान लीजिए मैंने एक पहले सीट डेटा इसमें डाल रखा एक table insert कर वही मैंने यह इस टाइब की जिसमें sale number name department salary और यह data है let's suppose कीजिए हम इस पर अब कुछ manipulation करेंगे ठीक है ना हम यह manipulation करेंगे ठीक है अब उसके बाद आप देखिएगा जो चलता हो नहीं तू कर ली दे मैं जैसे बोलूँगा ना कि मैं वहाँ click करता हूँ click करते आपको यह click करवाना ठीक है ठीक है बैक लीजिए बैक लीजिए अब देखिए मिरको यहाँ जो देख रहे ह करसर ले जा कि tap की insert करूँगा तो मेरे यहाँ पर एक row एंटर हो जाएगी clear हो गया कोई किसी को problem तो नहीं यहाँ पर हो गई अब मेरा target यह है जो जितनी भी salary दिख रही है आपको 1,80,000, 65,000, 50,000, 40,000 इन सब का मुझे sum चाहिए मेरे पास कोई axle मुझे axle चला नहीं अभी आ table पे click करते ही आपके सामने यह option आएगा design के अंदर आ जाएगा यह option design पे click करते ही table पे इस बार में हम यहाँ left most left что right में ही हमारे उपर मेरे और्ज की तो पडिक होगा formula लिखा हुआया rut एप और यह जो फौन पर फ हो है इस जिसे मैं ये फॉर्मुलय पे क्लिक किया तो ये मेरे पास एक डाइलोगब्बोक्स आ गया इस डाइलोगब्बॉक्स में क्या लिखा हुआ है सम अबाउग अबाउट में क्या हो जाएगा आप इसका मतलब समीह पर लाएं सम मतलब सम मतलब तो आप सब से अडिशन वेल्यूज उनको आपने सम कर दिया उसके बाद में क्या कर दूंगा यह मेरा ओक्य हो जाएगा जैसे में ओके पर क्लिक करूंगा तो ओके पर क्लिक करते ही मेरे यहां पर देखों टोटल आजाएगी 23,235,000 लेर हो गया यह यह चीज़ समना आएग नहीं पहले बताएगे आ डोख कट की की हल्प से भी हम यह आँ पर फॉरमला लगा सकते हैं मान लिजिए मिरे को या यह तो इस में दोनों में से किसी में भी मिरे को एक फॉरमला यू जलोए ठेक है तो मैं एक कीप्रेस करूंगा ctrl f9 ctrl f9 ctrl f9 मैंने key press की जिससे किया ऐसे braces आ जाएगे यहापर इसके अंदर आप कोई भी formula लिख लो sum का formula लिख लो count का formula लिख लो यहाँ मैं sum लगा नहीं सकता because क्यों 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 उपर तो क्या है sub character है तो sum का formula कहा लगेगा इस वाली table में लग जाएगा clear हो गया तो मैंने यह formula लगा दिया sum का sum बराबर में a2 a2 क्यों लगाया अब यहाँ पर समझेगा देखो axle में क्या होता है यह क्या होता है a होता है ठीक है यह b होगा और उसी तरह c फिर d यह सब हो जाएंगे अब आप देखिए यह हो गया a1 यह a2 ठीक है यह a3 इसी तरह ही है अब इसका address देखिए यह होगा a2 a2 से a3 a4 a5 a6 यह सारे यहां तक a6 यानि sum bracket के अंदर a2 से a6 यहां जाएंगे यह ब्रेस से इसके बाहर आते आपको f9 की प्रेस करनी है क्या प्रेस करनी है f9 f9 जैसी प्रेस करोगे यह आपके पास output शो कर देगा clear हो गया तो आपके आसपर output क्या गया 15 आ गया यह चीज clear होगी यह हमने दोनों से data है यह data कैसे format में भी कोई table format में है क्या यह हमारा सिर्फ एक just data है इस data की खासियत है जो class लिखा है मैंने उसके बीच में यह देखिए यहां पर यह जो gap है tap से दिया है जिससे की computer को यह पता चल सके कि class और number of students उनकी बीच में gap किसका है tab का है tab का gap दे दिया उसी तरह 10 और 70 के बीच में भी टैप सब दो में के बीच में tab का gap है अब हम क्या करेंगे इन पूरे को किसमें convert करना हमें इसमें convert करना है, table में convert करना है clear हो गया, तो table में convert करने के लिए हमने इसको select कर लिया और हमने यहाँ table पे click कर दिया, ठीक है, table पे click करते ही, मैं यहाँ देखो convert text to table लिखा हुआ है convert text to table लिखा हुआ है, मैं यहाँ पर जाओंगा और मैं स्टैक्स को किससे किया है ऐब से किया है आप प söz सकते और अदर कोई problem से करो तो उसके बाद कष़का चीज न리 क्लीए कर दूँआ तौमने कैसे सीख लिया सारे डेट को किसमे कर लिए हमने टेब legal करτε लिए beneateg फिर कोई कहता नहीं मुझे तो यह टेबलर फॉर्म में चाहिए तो आप इजी ली यहां पर कर सकते हो अब आप देखिए टेबल की डिजाइन तो आप उपर से सलेक्ट करें सकते हो डिफरेंट टाइप की अब एक चीज यहां पर देखिए class जो है पहले तैंत है फिर first, fifth, fourth, eighth, seven, six ए अब आपका बन कर रहा हो के नहीं या, या आझ यह class को एकड़र एक्डिंग two sequence होनी चीव, यह diyor निफ्स आ है, second, third आ है तो किया, आपके पॉस्च आछण्स इसको करने का किस कर सकते है उसको तो अब क्या करोगे आप आप वापस जाओगे यूज में डिजाइन में जैसे आप वापस डिजाइन में ठीकिन डिजाइन में आप जाते हिए आपको एक option मिलेगा यह उपर यूपर देखिएगा sort का किसका short का इस पर click करने से पहला आपको जो data sort करना है sort means arrange करना है उसको आप select कर लोगे select करने के बाद यहाँ sort पर click करोगे sort पर click करते आपके पास यह window open हो जाएगी clear हुआ वापस समझेंगे हमने यहाँ पर जो data हमें sort करना है उसको हमने column 1 कहा तक करना है column 2 तक करना है तो यह रहा हमार column 2 clear हो गया और भी कुछ होता तो वो हम यहाँ mention कर देते है clear हो गया यह सब करने के बाद हम किस पर click करेंगे okay पर click कर देंगे जैसे मैं okay पर click करूँगा तो मेरे पास आप देख रहे होंगे पहले था 10 1 5 4 8 7 6 और अब क्या है 1 4 5 6 7 8 यह चीज़े clear होई या नहीं होई आगया data हमरे पास अब मेरे को यहाँ पर एक row insert करवानी है तो अब यहाँ पर column देख रहे होंगे आप यहाँ मेरा cursor देख रहे हैं आप यहाँ पर मैं cursor रखके एक tab की press करूँगा tab की कैसी press करते ही मेरे पर यहाँ पर क्या आजाएगी यहाँ क्या आजाएगी एक नई row insert हो जाएगी अब मेरे को इसी जगह पर इसका sum चाहिए मैं वही डिजाइन पर जाके formula पर क्लिक करूँगा formula पर क्लिक करके मेरे पास window आ जाएगी जिसमें क्या लिखा होगा sum above sum above जितना भी उपर वाला था वो सब हो जाएगा और फिर में ok पर click कर दूँगा तो जैसे ही मैं ok पर click करूँगा ठीक है न तो यहाँ पर मेरे पास यह sum आ जाएगा 335 sum आ गया clear हो गया कोई दिक्कत यहाँ पर अब let's suppose करो जो class है वो total कितनी class है total class है कितनी है दस लेकिन यह आपका गलत जवाब है दस तो maximum class है count गरो one four five six seven eight यह ऐसे नहीं कहा रहा हूँ मैं one two three four five six seven साथ class हो का data आपके पास कितने class होगा data है अब यह तो single section हुआ बाही chance double section हो तो आप कैसे calculate कर सकते हो यानि आपको count करना है क्या करना आपको count करना है अब आप कुछ मत करो वही formula अपना हो यहाँ पर करसर रखो और आप formula पर जाओ किस पर जाओ formula पर clear हुआ जैसे यह आप formula पर जाओगे आप formula पर जाओगे तो आपके पास पर की value होगी वह उसको क्या कर लेगा count कर लेगा यानि जैसे आप ok पर click करो गए तो वह अपना show करेगा यहाँ पर data 7 आगे 7 clear हो गया तो आपने क्या कर लिया data sort कर लिया data की sorting कर लिया data को add कर लिया data का count कर लिया यह चीज थी इस table के अंदर बाकि style अगरह सब आप दे सकते हो you know very well data किसी को merge करना है तो आप उसको दू को select कर दो जिसी भी चाय कॉलम को merge करना है और right click करके merge के option आ जाएंगे split करने की option यहाँ उ